है लुटत शाट प्रोफाल जो इस तरीके की बात कर रहे हैं तो हमें लगता है रहे ऐसा है यह घुट जो हमारे पॉस्मानिटर होते हैं उस तरीके की लगता है तो हमें लगता है बड़ा कॉंपलिकेटिड है यह ग्राफ यह लाइने अलग-लग कलर की लाइने तो इसमें बिल्कुल भी खबराने की बात नहीं है ठीक है ना हम लोग इसको समझेंगे कि जो ग्राफ है यह जो द्रशारओ और स्कुलाओ यह नहीं होटिकेshट ऊसीन के लिए जायने की लिए हम्हां को आपेदेमे तरीके से ग contractingувати नोड़ा लीगता हूब से कि लिए गारीड़ मोनीटर निंग हरते हैं उप्र के सब्सक्राइब करना हुए नहीं क किस तरीके से अलक आप करते हैं और किस तो आप इस तरीकी का एक सेपरेट पैनल मान लीजिए आप अलग से लगवा सकते हैं जिन मशीनों के नहीं होता है शौट मोनिटरिंग के लिए बट जो अभी मशीने लेटेस्ट सीरीज की हैं राइट फॉन सब मशीनों के अंदर में इंबिल्ट होता है राइट पैनल अलग करते हैं अप्रेशुर के अंदर में हम लोग कास राइशेर इंजेक्शण प्रेशर अपना इंजेक्षिट प्रेशयर एक्कूमिल्टर चाटगि प्रेशर फाप नुट है और चार्शों कम प्रेशुमिलब्लेर प्रेश्ट ही चैप मशीय कर शापने हुआर सथे कितना input दिया है और कितना output उसके अंदर आ रहा है और कितना steady form में आ रहा है हर cycle में जो है कितना variation है उसके अंदर में वो चीज़ चेक कर सकते हैं displacement के अंदर में हम लोग अपने फस्ट फेस, सेकंड फेस और थर्ड फेस की जो length है उनको measure कर सकते हैं राइट उनको हम देख सकते हैं कि हमने कितना input दिया है और यह कितने variation के साथ में वाक कर रहा है तो वह सारा output जो हम लोग इस screen पर देख सकते हैं shot monitor की help से जो है देख सकते हैं shot monitor show and record data for every shot इसमें सबसे जो helpful वाली बात है कि जब भी आप analysis करते हैं किसी product के defect के लिए या फिर किसी productivity improvement project के लिए तो आप number of shots का जो data है वो record कर सकते हैं और उनको एक साथ जो है analyze कर सकते हैं कि हमारे process के अंदर में कितना variation है किस parameter के अंदर variation है और उससे लिट्रेट जो cause हैं वो आप एक identify कर सकते हैं कि अज़ाइब कर दो कि कि